Good morning students, आज हम पढ़ेंगे केमिस्ट्री के सेकंड पेपर इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का टॉपिक Hund's Rule या Hund's Rule. ये Hund's Rule किस पर बेस्ड है? तो ये इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग पर बेस्ड है। इसमें क्या देखा जाता है कि इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग किस टाइप से होगी। अब आपने प्रीवियस क्लासेस में मैंने अभी आफबाउ प्रिंसिपल पढ़ाया था, उसमें आपने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देख लिया था कि इलेक्ट्रॉन किस क्रम में भरते हैं। तो हमने सबसे पहले देखा था इस डायग्राम के थ्रू वन एस में दो इलेक्ट्रॉन जाएंगे। It means S जो हमारा ऑर्बिट है उस ऑर्बिट में मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन जाने की संभावना कितनी है, पॉसिबिलिटीज दो। फिर उसके बाद पी में मैक्सिमम सिक्स, डी में मैक्सिमम टेन और एफ में मैक्सिमम फोर्टीन। तो इस तरह से हमने ये देखा, बट हमने आफबाउ प्रिंसिपल में ये नहीं देखा कि इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग कैसे होती है। तो इस पेयरिंग को समझाने के लिए एक हंड्स नाम के वैज्ञानिक आए, उनने एक रूल दिया जिसका नाम Hund's Rule पड़ा या Hund's Rule पड़ा। फिर ये जो है Hund's Rule, ये क्या बताता है, मैक्सिमम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को। तो इसमें हमने आफबाउ प्रिंसिपल के थ्रू मैक्सिमम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देख ली और इसमें पेयरिंग हम किसके थ्रू देखेंगे, Hund's Rule के। तो इसमें इन्होंने बताया कि one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, three D ten, इस टाइप से फिलिंग होती है। अब हम ये देखते हैं कि हाइड्रोजन से बोरॉन तक, it means hydrogen का कितना है एटॉमिक नंबर वन और बोरॉन का कितना है फाइव। तो हाइड्रोजन से बोरॉन तक एटॉमिक नंबर फिल करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि उसमें वन वन करके पेयरिंग होगी। बट जैसे ही कार्बन आता है, मतलब कि कार्बन में छः इलेक्ट्रॉन है और कार्बन में जब छः इलेक्ट्रॉन है तो उसमें ये क्या बताता है कि वन एस टू जो हमारा पहला एस ऑर्बिटल है उसमें दो इलेक्ट्रॉन जाएंगे, दूसरे एस ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन, और जो पी ऑर्बिटल है, ये जो पी ऑर्बिटल है इसमें भी दो इलेक्ट्रॉन जाएंगे। बट इसमें कैसे जाएंगे? अभी तो हमने पढ़ा था कि एनर्जी के थ्रू जाते हैं, बढ़ती हुई ऊर्जा के क्रम में इलेक्ट्रॉन फिलिंग होती है, बट कैसे होगी? तो इसमें इन्होंने ये बताया कि इलेक्ट्रॉन पेयरिंग के थ्रू ही इलेक्ट्रॉन फिल होंगे। तो यहाँ पे प्रॉब्लम ये क्रिएट हुई कि कार्बन में जो अगला इलेक्ट्रॉन है, जैसे कि कार्बन के चार इलेक्ट्रॉन तो वन एस टू और टू एस टू में चले गए, पांचवा इलेक्ट्रॉन टू पी एक्स में चला गया, लेकिन छठवां इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, टू पी एक्स में जाएगा कि टू पी वाई में कि टू पी जेड में? तो इन्होंने बताया कि ये इलेक्ट्रॉन जो है वो हाफ फील्ड पहले कंप्लीट करेगा। It means पहले एक एक करके इलेक्ट्रॉन जाएगा, ना कि एक ही ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन पेयर करेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि इनका कहना ये था कि जो पी ऑर्बिटल है, पी ऑर्बिटल में तीन सबशेल हैं, P X, P Y, P Z, और इन तीनों की एनर्जी क्या होती है, सेम होती है। ये देखिए आप, मैंने यहाँ पे मेंशन भी किया हुआ है, P X is equal to P Y is equal to P Z, और इनकी सभी की एनर्जी सेम होती है। फिर इसी चीज़ को इन्होंने जो कार्बन में एटॉमिक नंबर है उसके जो इलेक्ट्रॉन भरने का जो क्रम है वो बताने के लिए इन्होंने अपना एक रूल दिया, Hund's Rule. Hund's Rule किस पे बेस्ड था? बेस्ड ऑन इलेक्ट्रॉन पेयरिंग, मतलब कि इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग कैसे होगी। तो इन्होंने बताया कि electron prefer to remain unpaired as far as possible. It means electron तब तक अनपेयर्ड रहना चाहेगा जब तक कि वो ज़्यादा से ज़्यादा रह सके, मतलब कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अनपेयर्ड रहना चाहेगा। वो पेयरिंग तभी करेगा जब उसके पास अनपेयर्ड की पॉसिबिलिटीज़ नहीं होंगी। तो इन्होंने इस तरह से बताया कि electron in a sub cell are paired only when all the orbitals of a sub cell in half filled with parallel spin. इसका मतलब कि इलेक्ट्रॉन किसी भी सब सेल में, सब सेल बोले तो ये हमारी है ना, तो इसमें ये क्या होंगे, ये तभी पेयर्ड, पेयर्ड होंगे, तभी युग्मित होंगे जब इनके सारे ऑर्बिटल के जो सब सेल हैं वो कैसे हो जाएं, हाफ फिल्ड, मतलब कि अर्धपूरित, एक एक करके सारे सब सेल में चला जाए। जब सारे सब सेल एक एक इलेक्ट्रॉन से फिल्ड हो जाएंगे तब उसके बाद इनमें आके अगले इलेक्ट्रॉन्स की पेयरिंग होगी। तो इस तरह से हम एग्जाम्पल देख सकते हैं। और साथ ही साथ इनने स्पिन भी बताया, मतलब Hund's Rule ने ना केवल इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग बताई बल्कि ये भी बताया कि इनकी स्पिन कैसी रहेगी, मतलब कि इनका रोटेशन कैसा रहेगा, इनका चक्रण कैसा रहेगा। इनका चक्रण पैरेलल रहेगा, मतलब कि जब हाफ फिल्ड होंगे तो ये अनपेयर्ड हाफ फिल्ड इलेक्ट्रॉन्स जो होंगे वो कैसे होंगे, पैरेलल स्पिन में होंगे, मतलब एक ही डायरेक्शन में इनकी स्पिन होगी। जैसे कि ये यहाँ पे मैंने नाइट्रोजन लिया है एग्जाम्पल में, नाइट्रोजन का एटॉमिक नंबर, एटॉमिक नंबर को हम Z से डिनोट करते हैं, तो Z is equal to seven और इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन one S two, two S two, three P three. यहाँ पे वन एस टू में दो इलेक्ट्रॉन फिल्ड हुए, फिर टू एस टू में दो इलेक्ट्रॉन फिल्ड हुए और टू पी थ्री में आप देखिए मैंने दो टाइप से फिल करके बताया हुआ है। एक तो रोटेशन मैंने बताया है ऊपर की साइड, या आप इसको बोल सकते हैं क्लॉकवाइज, और एक मैंने बताया है नीचे की साइड या एंटी क्लॉकवाइज। तो ये दोनों ही कंडीशन में सही रहेगा, इसको हम गलत नहीं बोल सकते हैं, क्योंकि इन्होंने ये बताया कि पैरेलल स्पिन होनी चाहिए, unpaired electrons half filled position में होंगे और पैरेलल स्पिन होगी। तो इन दोनों में आप देख रहे हैं ये पैरेलल स्पिन है। यदि आप नाइट्रोजन का इस तरह का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन का डायग्राम बनाते हैं तो दोनों कंडीशन में ये सही रहेगा। इसी तरह से मैंने ऑक्सीजन का भी बनाया हुआ है। ऑक्सीजन में आप देख रहे हैं one S two, two S two, two P four. Oxygen का एटॉमिक नंबर कितना होता है, Z is equal to eight. Eight को यदि हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें तो जो हमारी पी ऑर्बिट होगी उस पी ऑर्बिट में फोर इलेक्ट्रॉन जाएंगे, बट वो फोर इलेक्ट्रॉन कैसे जाएंगे, तो पहले तो हम तीनों इलेक्ट्रॉन को एक एक तीनों सबशेल में एक एक इलेक्ट्रॉन को फिल कर देंगे। फिर उसके बाद जो चौथा इलेक्ट्रॉन है वो कहाँ जाएगा, तो चौथा इलेक्ट्रॉन पी एक्स में भी जा सकता है, ये वाली कंडीशन भी सही रहेगी, पी वाई में भी जा सकता है, ये वाली कंडीशन भी सही रहेगी, और पी जेड में भी जा सकता है। क्यों? क्योंकि मैंने आपको Hund's Rule में बताया कि तीनों सबशेल की एनर्जी बराबर होती है, तो इसीलिए इलेक्ट्रॉन किसी में भी पेयरिंग कर सकता है। अब Hund's Rule जो है वो हाइड्रोजन से वेनेडियम तक, हमारा जो हाइड्रोजन है एक और वेनेडियम तेईस, मतलब कि हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन या एटॉमिक नंबर एक से लेके एटॉमिक नंबर तेईस वेनेडियम तक Hund's Rule अप्लाई होगा। बट एक एक्सेप्शनल केस आ जाता है, जैसे क्रोमियम, क्रोमियम के पास 24 इलेक्ट्रॉन है। अब इसकी आप इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखें तो कैसे बनती है, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, three D four. But ये वाली जो configuration four S two, three D four, ये कभी भी सही नहीं होगी। क्यों? क्योंकि जो थ्री डी फोर है उसमें आप देख रहे हैं लास्ट वाले ऑर्बिट में या लास्ट वाले सबशेल में एक भी इलेक्ट्रॉन नहीं है, सिर्फ इसमें चार सब चार इलेक्ट्रॉन हैं, जबकि इसमें किसमें कितने होने चाहिए, पांच। Hund's Rule के अकॉर्डिंग पांच होनी चाहिए, हाफ फिल्ड होना चाहिए। तो इसमें क्या होता है कि ये जो फोर एस टू है ये इसका इलेक्ट्रॉन इसमें जंप कर जाता है थ्री डी में। क्यों? क्योंकि फोर एस टू के पास फुल फिल्ड है, पूरे इलेक्ट्रॉन है, बट इसके पास कमी है, और इसके पास जब एक इलेक्ट्रॉन की कमी है तो ये एस से एक इलेक्ट्रॉन खींच लेता है या ये एक्साइटेड स्टेट में आ जाता है। तो यहाँ पे क्या करता है, ये फोर एस वन हो जाता है और ये एक इलेक्ट्रॉन थ्री डी में जंप करता है तो फाइव हो जाता है। तो इस तरह से ये हाफ फिल्ड हो जाते हैं। तो ये वाला इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सही माना जाएगा, ये वाला इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सही माना जाएगा, जबकि ये वाला इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सही नहीं माना जाएगा। यहाँ पे मैंने मेंशन भी किया है half filled and full filled are more stable. जो हाफ फिल्ड और फुल फिल्ड ऑर्बिटल्स होंगे वो ज़्यादा स्थायी होते हैं कंपेयर टू बिना जो जिनमें पूरे कक्षक भरे नहीं होते हैं। तो ज़्यादा जो आधे अर्धपूरित या पूर्ण पूरित जो कक्षक होते हैं वो हमेशा स्थायी होते हैं। फिर इसमें क्रोमियम के जैसे ही एक और एक्सेप्शनल केस है वो है कॉपर। कॉपर का जो एटॉमिक नंबर है वो 29 है। कॉपर का एटॉमिक नंबर 29 होने की वजह से हम इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसे देखते हैं, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, four S two, three D nine. अब यहाँ पर ये वाली जो पोजीशन है ये पोजीशन भी गलत मानी जाएगी। जैसे कि ऊपर यहाँ थ्री डी फोर था तो यहाँ पे कैसे थे, अर्धपूरित होने में एक कम था और यहाँ पे पूर्ण पूरित होने में एक कम है, मतलब यहाँ हाफ फिल्ड होने में एक कम था, यहाँ फुल फील्ड होने में एक कम है। तो यहाँ पे भी क्या होगा, फोर एस टू जो है इलेक्ट्रॉन फोर एस टू में वो जंप करके किस में चला जाएगा, थ्री डी में, और एक्साइटेड स्टेट बना लेगा और क्या कर लेगा, थ्री डी टेन हो जाएगा। तो इस तरह से फोर एस वन हो जाएगा और थ्री डी टेन हो जाएगा। तो ये वाला जो कॉन्फ़िगरेशन है ये सही माना जाएगा और ये वाला कॉन्फ़िगरेशन गलत माना जाएगा। इसीलिए जो Hund's Rule है वो Hund's Rule ने हमको क्या बताया कि इलेक्ट्रॉन पेयरिंग कैसे होती है और किस बेस पे होती है। तो इलेक्ट्रॉन पेयरिंग हमेशा स्पिन देखा जाता है कि उसमें स्पिन कैसा है, है ना। उसमें हमेशा पहले हाफ फील्ड या फुल फील्ड, हाफ फील्ड होने के लिए पैरेलल स्पिन चाहिए, सारे हाफ फील्ड होंगे तो उनमें सब में एक ही स्पिन होगी, फिर क्रम से उसमें फुल फील्ड होते जाएंगे। तो इस तरह से हम देखते हैं कि Hund's Rule जो है उसने हमें दो चीज़ें बताई, एक तो इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग और दूसरा इलेक्ट्रॉन की स्पिन। तो इलेक्ट्रॉन की स्पिन में उसने ये बताया कि दो टाइप से इलेक्ट्रॉन की स्पिन हो सकती है, या तो क्लॉकवाइज हो सकती है या एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो आज हमने Hund's Rule में अपना इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग और स्पिन देख लिया और इसमें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में कैसे इलेक्ट्रॉन की पेयरिंग होती है, कैसे फुल फील्ड होते हैं, उनको किस तरह से एक्साइटेड स्टेट आती है, ये सब देख लिया। और कौन-कौन से ऑर्बिटल्स ज़्यादा स्टेबल होते हैं, हाफ फील्ड और full filled orbitals always more stable होंगे compare to other. Thank you.